सो सर प्रॉब्लम क्या है और जिस प्रॉब्लम को हम लोग दूर करने के लिए जा रहे थे वो हम लोगों ने बात की थी STP की। और STP मीन्स होता है spanning tree protocol, spanning tree protocol. और इस प्रोटोकॉल का काम होता है लूप फ्री नेटवर्क प्रोवाइड करना। Actually it is a layer two protocol. सबसे पहले अगर अपन बात करेंगे तो it is a layer two protocol, layer two protocol. Layer two protocol की बात करें तो मीन्स ये कौन सी लेयर पे काम करता है सर? डाटा लिंक लेयर पे, ठीक है सर। अगर थोड़ा सा मैं आपको थोड़ा सा और इसमें एनहेंस करना चाहूँ तो एक्चुअली अगर अपन लेयर थ्री की बात करते हैं तो लेयर थ्री में लूप क्यों नहीं बनता सर? इसके पीछे रीजन सिर्फ ये है कि लेयर थ्री में हमारे पास एक कॉन्सेप्ट होता है टीटीएल का, टाइम टू लिव का। जो भी हमारे time to live, time to live और टाइम टू लिव मीन्स क्या कि आपका जो पैकेट है वो कितने होप अवे जा सकता है। अगर मैं विंडोज की बात करूं तो विंडोज में हमारा जो टीटीएल वैल्यू होती है वो 128 होती है। मीन्स हमारा जो पैकेट है हमारे नेटवर्क के अंदर 128 होप तक मूव कर सकता है, देन आफ्टर उसको आपका जो डिवाइस होगा उसको डिस्कार्ड कर देगा। रीजन क्या है उसको डिस्कार्ड करने का? जब भी आपका नेट, आपका डाटा आपके नेटवर्क के मूव होगा उस कंडीशन में जितने होप वो अवे जाता जाएगा उतना ही उस, उस सपोज that मेरा डिवाइस, मेरा जो पैकेट है वो वन होप गए, वन होप अवे गया तो उसमें टीटीएल वैल्यू को वन डिक्रीज कर दिया जाएगा, तो वैल्यू कितनी हो जाएगी 127। उसके आगे जैसे जाएगा वन होप अवे होगा वैसे इसकी टीटीएल वैल्यू डिक्रीज कर जाएगी, तुरंत कितना हो जाएगा 126। इसी तरह से आपका डाटा 120 होप अवे तक जाएगा, देन आफ्टर इसकी जो टीटीएल वैल्यू हो जाएगी वो जीरो हो जाएगी, और जैसे ही टीटीएल वैल्यू जीरो होगी आपका डिवाइस जो भी लगा होगा वो उस, उस डाटा को क्या कर देगा, डिस्कार्ड कर देगा। तो कहने का मतलब ये कि लेयर थ्री नेटवर्क के अंदर हमारे पास loop free network already TTL से हमको मिल जाता है, टीटीएल हमारे नेटवर्क के अंदर लूप नहीं बनने देता। बट अगर मैं बात करता हूँ लेयर टू नेटवर्क की, तो लेयर टू नेटवर्क के अंदर हमारे पास टीटीएल का कॉन्सेप्ट नहीं होता। लेयर टू नेटवर्क के अंदर मुझे अगर लूप से अपने नेटवर्क को प्रोटेक्ट करना है तो इसके लिए सबसे पहले कॉन्सेप्ट सिस्को ने दिया था, और वो दिया था कौन सा, STP का। अब STP में होता क्या है कि STP का कॉन्सेप्ट यूज करके हम लोग क्या करते हैं, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा भैया STP को आपका यूज करना है तो इसके लिए आपको तीन से चार कॉन्सेप्ट यूज करने पड़ेंगे। सबसे पहले इन्होंने कहा कि आपको आपके नेटवर्क में एक Root Bridge बनेगा, आपके नेटवर्क में एक रूट पोर्ट बनेगा, आपके नेटवर्क में एक डेजिग्नेटेड पोर्ट बनेगा, और आपके नेटवर्क में एक ब्लॉकिंग पोर्ट बनेगा। इन्होंने कहा कि इन सारे कॉन्सेप्ट्स का यूज करके मैं आपको एक लूप फ्री नेटवर्क प्रोवाइड करूंगा। और सर लूप, मुझे लूप बंद कब रहा है इसका हम लोग अगर कॉन्सेप्ट थोड़ा सा पढ़ें तो सर हम लोग को पता है जब हमको चाहिए होती है रिडंडेंसी। अगर मैं इस तरह के नेटवर्क की बात करूं तो इस तरह के नेटवर्क में तो कोई लूप बनेगा ही नहीं। अगर मैं कुछ इस तरह का नेटवर्क बनाऊं तो यहाँ पे तो कोई लूप बनने के चांसेस है ही नहीं, यहाँ पे लूप कहाँ बन जाएगा। लेकिन सर अगर मैं कुछ एक कॉन्सेप्ट यूज करता हूँ कि मेरे पास कुछ दो कार दो ऑफिसेज हैं या दो ब्रांचेज हैं और इन दोनों के बीच में मेरी कनेक्टिविटी कुछ इस तरह से है, तो यहाँ पर भी लूप नहीं बनेगा।
लेकिन अगर मुझे क्या चाहिए, अगर मुझे चाहिए रिडंडेंसी, अगर मुझे रिडंडेंसी चाहिए तो उस कंडीशन में मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए कि मेरे नेटवर्क में लूप ना बने। अब रिडंडेंसी का मतलब क्या हुआ कि सर हमारे पास बैकअप पाथ हो। तो हमने कहा ठीक है, सिस्को ने कहा ठीक है, मैं आपको, अगर आप कोई रिडंडेंट लिंक लेते हो, अगर आप कोई रिडंडेंट लिंक लेते हो तो इस कंडीशन में आपका लूप बन सकता है। और वो बनेगा क्यों? क्योंकि अगर आपके नेटवर्क में कोई भी कोई भी क्लाइंट अगर ब्रॉडकास्ट मैसेज फॉरवर्ड करेगा तो स्विच का जो डिफॉल्ट बिहेवियर होता है वो होता है कि स्विच कभी भी किसी भी ब्रॉडकास्ट मैसेज को रिसीव करेगा किसी भी इंटरफेस पे, तो वो उस ब्रॉडकास्ट मैसेज को अपने सारे के सारे एक्टिव इंटरफेसेस से फॉरवर्ड कर देगा। तो इस तरह से अगर ये क्लाइंट कोई ब्रॉडकास्ट मैसेज फॉरवर्ड करेगा तो ये स्विच इसको हर जगह से फॉरवर्ड करेगा। इस स्विच के दोनों इंटरफेस पे अगर ब्रॉडकास्ट मैसेज रिसीव होगा तो according to the default behaviour of the switch, switch इस इंटरफेस पे जो भी ब्रॉडकास्ट मैसेज रिसीव करेगा उसको इस इंटरफेस से फॉरवर्ड करेगा, इसे फॉरवर्ड करेगा, इसे फॉरवर्ड करेगा। जो इस इंटरफेस पे रिसीव करेगा उसको इधर से फॉरवर्ड करेगा, इधर से फॉरवर्ड करेगा, इधर से फॉरवर्ड करेगा। हालांकि तो क्लाइंट डिवाइसेस है, इनसे मेरा कोई खास मतलब नहीं है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि जो इस इंटरफेस से आएगा उसको इस इंटरफेस से फॉरवर्ड करेगा, जो इस इंटरफेस से आएगा उसको इस इंटरफेस से फॉरवर्ड करेगा। इस तरह से यहाँ पे क्या बनता रहेगा सर, लूप बनता रहेगा। तो इस लूप को अवॉइड करने के लिए हम लोगों के पास जो प्रोटोकॉल है सबसे पहले इंट्रोड्यूस हुआ था वो हुआ था STP, spanning tree protocol. Spanning tree protocol ने कहा कि इस time STP is used to provide layer two four layer two loop free network, and for that STP uses the concept of root bridge, root port, designated port and blocking port. अगर अपन Root Bridge की बात करें तो root bridge is the central और focal point of the network. Actually होता क्या है कि अगर मैं किसी भी नेटवर्क की बात करूं, सपोज that मेरे पास कुछ इस तरह से स्विच है, तीन स्विच है और ये तीनों स्विच आपस में कनेक्टेड है, और यहाँ पे मेरे कुछ क्लाइंट्स हैं जो यहाँ पे कनेक्टेड है, यहाँ पे कुछ क्लाइंट्स हैं जो कनेक्टेड है। अगर मैं यहाँ पे बात करूं कि मेरा जो ये क्लाइंट है, यहाँ पे एक क्लाइंट है, इन दोनों क्लाइंट्स के बीच में कम्युनिकेट करना है तो हमारे पास दो पाथ है। एक तो हमारा इस तरह से एक पाथ है और दूसरा पाथ हमारा इधर से है। और जब भी हमारे नेटवर्क की रिडंडेंसी होगी तो वहां पे हमारे लूप बनने के पूरे चांसेस होते हैं। तो यहाँ पे अगर मुझे रिडंडेंसी चाहिए तो रिडंडेंसी पाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, STP कॉन्सेप्ट यूज करना पड़ेगा। और STP कहता है कि आपके नेटवर्क में अगर आप STP का कॉन्सेप्ट यूज करोगे सबसे पहले आपका जो कॉन्सेप्ट यूज होगा वो Root Bridge का होगा। अब Root Bridge क्या है? Root bridge the central और focal point of the network. आपके नेटवर्क के अंदर Root Bridge एक सेंट्रल पॉइंट होता है जहां से आपके नेटवर्क में जितनी भी डिवाइसेस होती हैं वो सारी की सारी डिवाइसेस कनेक्ट होती हैं। दूसरी बात क्या होती है कि आपके नेटवर्क के अंदर जितना भी डाटा फ्लो होगा वो थ्रू Root Bridge ही जाएगा। और तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है Root Bridge का, Root Bridge ही इस चीज को डिसाइड करता है या Root Bridge से ही ये चीज डिसाइड होती है कि कौन सा पोर्ट हमारा रूट पोर्ट बनेगा, कौन सा पोर्ट हमारा डेजिग्नेटेड पोर्ट बनेगा और कौन सा पोर्ट हमारा कौन सा पोर्ट हमारा ब्लॉकिंग पोर्ट बनेगा। अब यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर आ रहा है वो ये आ रहा है कि स्विच Root Bridge को इलेक्ट कैसे करता है। तो एक्चुअली होता क्या है सर कि अगर मैं इनिशियल स्टेप स्टेप पे बात करूं, initial step in the sense कि अभी हमने तीनों स्विचेस को नया लगाया, तो जब हम तीनों स्विचेस को नया लगाएंगे तो अभी ना तो कोई ना तो election process process के अकॉर्डिंग ये Root Bridge बना है, ना ये Root Bridge बना है, ना ये Root Bridge बना है। तो बाय डिफॉल्ट ये स्विचेस खुद को Root Bridge समझते हैं। अगर ये बाय डिफॉल्ट अपने आप को Root Bridge समझते हैं तो ये स्विचेस क्या करते हैं, ये स्विचेस जैसे ही आप इस, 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 इस स्विच को ऑन करोगे और इसके दो इंटरफेसेस को कनेक्ट करोगे तो ये स्विच अपने आप को Root Bridge समझेगा, और जो स्विच अपने आप को Root Bridge समझता है उस वो स्विच एक कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू जनरेट करता है। Configuration BPDU, configuration BPDU is nothing means BPDU means bridge protocol data unit, bridge protocol data unit. और ब्रिज प्रोटोकॉल डाटा यूनिट के अंदर STP अपने सारे कंटेंट प्रोवाइड करता है, जो भी कंटेंट इसके पास है। अपन बात करें कि कंटेंट क्या होते हैं, लेकिन अभी के लिए सबसे पहला कंटेंट जो होता है उसकी होती है ब्रिज आईडी। अब अपन बात करें कि यार ये ब्रिज आईडी क्या होती है, तो जिस किसी भी स्विच पर STP चल रहा होगा, हर स्विच का अपना एक स्पेसिफिक ब्रिज आईडी होगा और स्पेसिफिक स्पेसिफिक VLAN के लिए। तो ये स्विच क्या करेगा, बाय डिफॉल्ट जितने भी स्विचेस होते हैं बाय डिफॉल्ट सारे के सारे स्विचेस पे VLAN one VLAN one बना होता है और सारे के सारे इंटरफेस VLAN वन के मेंबर होते हैं। ये स्विच क्या करेगा, ये स्विच पे जैसे इस स्विच को जैसे ही आप ऑन करोगे तो ये स्विच क्या करेगा, इस स्विच पर STP रन होगा और वो एक ब्रिज आईडी जनरेट करेगा। और जैसा कि मैंने बताया अभी के लिए कि बाय डिफॉल्ट हमारा जो VLAN होता है वो कौन सा होता है, VLAN वन। तो ये स्विच क्या करेगा, VLAN वन के लिए एक ब्रिज आईडी जनरेट करेगा। और ब्रिज आईडी जनरेट करने के लिए ये लोग कॉन्सेप्ट करते हैं, यूज करते हैं two byte priority, two byte priority plus six byte MAC address, plus six byte MAC address. अब बाय डिफॉल्ट सिस्को ने जो प्रायोरिटी बताई है वो बताई है thirty two thousand seven hundred sixty eight और सारे के सारे स्विच का अपना एक बेस मैक एड्रेस होता है, वो मैक एड्रेस। इस तरह से जितने भी स्विचेस होंगी नेटवर्क के अंदर, सारे स्विचेस अपना एक ब्रिज आईडी जनरेट करेंगी उस VLAN के रिगार्डिंग जो VLAN वहां पे रन हो रहा होगा। अब जैसा कि हमको पता है कि बाय डिफॉल्ट VLAN वन रन होता है, तो इस पे VLAN वन रन है, VLAN वन इस पे रन हो रहा है, VLAN वन इस पे रन हो रहा है। इस तरह से ये तीनों स्विचेस पे VLAN वन रन हो रहा होगा, तो तीनों स्विचेस क्या करेंगी, अपने लिए एक ब्रिज आईडी जनरेट करेंगी। और bridge ID is the unique identification of that switch in that STP domain. उस STP डोमेन के अंदर ब्रिज आईडी स्विच की एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन होती है। तो इस स्विच की अपनी एक ब्रिज आईडी है, इस स्विच की अपनी एक ब्रिज आईडी है, इस स्विच की अपनी एक ब्रिज आईडी। अब ये स्विचेस अपनी ब्रिज आईडी जो शेयर करेंगे एक दूसरे को, क्यों शेयर करेंगे, क्योंकि ये कंपेयर करेंगे कि किस स्विच का ब्रिज आईडी लोअर है, किस स्विच का ब्रिज आईडी हायर है। रीजन क्या है, actually root bridge अब इलेक्शन की अपन अगर बात करें तो Root Bridge election का मतलब क्या है? Root Bridge election का मतलब कि आपके नेटवर्क के अंदर जितने भी स्विचेज हैं उन सारे के सारे स्विचेज में one switch will be elected as a root bridge and remaining all switches will be non root bridge. Remaining all switches will be non root bridge. तो यहाँ पे हमारा एक स्विच Root Bridge बनना है, तो उसके लिए इलेक्शन प्रोसेस के लिए हमको क्या कॉन्सेप्ट यूज करना पड़ेगा, उसके लिए कि सारे के सारे स्विचेस क्या करेंगे, एक कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू जनरेट करेंगे और कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू जनरेट करके ये एक दूसरे को सारे के सारे स्विचेस अपना कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू शेयर करेंगे। और जिस स्विच के कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू में ब्रिज आईडी लोअर होगी वो स्विच बन जाएगा Root Bridge और रिमेनिंग जितने भी स्विचेस होंगे वो बनेंगे non root bridge. और आपके नेटवर्क के अंदर किसी भी VLAN के लिए एक टाइम पर एक ही स्विच Root Bridge बन सकता है। तो इस स्विच ने अपना Root Bridge, अपना कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू उसको भेजा, इसने अपना कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू उसने इस, इसने अपना भेजा, इसने अपना भेजा। जब इन सबको एक दूसरे का कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू मिलेगा तो उस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू में पहला ही कंटेंट होता है ब्रिज आईडी। ये कंपेयर करेंगे, देखेंगे यार ब्रिज आईडी किसकी लोअर है, जिसकी ब्रिज आईडी लोअर होगी वो स्विच बन जाएगा Root Bridge और रिमेनिंग जो भी स्विचेस होंगी वो बन जाएंगी non root bridge. तो ब्रिज आईडी का जो कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट आपका कुछ इस तरह से था। Root Bridge का जो कॉन्सेप्ट था वो कुछ इस तरह से था कि Root Bridge का क्या काम होता है। अब हमारी जो बात आई रूट पोर्ट, डेजिग्नेटेड पोर्ट और ब्लॉकिंग पोर्ट की, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसके बारे में डिस्कस करने से पहले हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे एक सिनेरियो देखते हैं। अब यहाँ पे सर हुआ क्या, हम लोग यहाँ पे तीन स्विचेस लेते हैं, switch one, switch two, switch three. और अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो जैसे ही हम लोग इनको कनेक्ट करेंगे तो ये सारे स्विचेस बीपीडीयू में पार्टिसिपेट, सबसे पहले ये सारे स्विचेस एक दूसरे को अपना कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू शेयर करेंगे। कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू शेयर करने के बाद ये लोग ब्रिज आईडी को कंपेयर करेंगे और ब्रिज आईडी, ब्रिज, ब्रिज आईडी के अकॉर्डिंग जिस स्विच की ब्रिज आईडी लोअर होगी वो स्विच बन जाएगा Root Bridge और रिमेनिंग जो भी स्विचेस होंगी वो बन जाएंगी non root bridge. अब मैं इसको थोड़ा फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा ये स्विच बन गया है Root Bridge और रिमेनिंग जो स्विचेस बने ये है non root bridge. अब सबसे पहले नेटवर्क के अंदर हम लोग Root Bridge इलेक्ट करते हैं और Root Bridge को इलेक्ट करने के बाद हमारा जो दूसरा कॉन्सेप्ट होता है वो होता है रूट पोर्ट को इलेक्ट करना।
Root port is nothing, root port is the forwarding port. Root port हमारे नेटवर्क में फॉरवर्डिंग पोर्ट होता है और रूट पोर्ट कभी भी जब डाटा फॉरवर्ड करेगा तो वो Root Bridge की तरफ ही फॉरवर्ड करेगा। अब हम लोगों ने इस नेटवर्क में देखा कि हमारे नेटवर्क में ये स्विच जो है ये Root Bridge बन गया है। उसके बाद जो रिमेनिंग स्विचेस है ये non root bridge है, ये भी non root bridge है, ये भी non root bridge है। अब अब इस नेटवर्क के अंदर दूसरा कॉन्सेप्ट क्या होगा, हमको रूट पोर्ट इलेक्ट करना है। तो रूट पोर्ट को इलेक्ट करने के लिए हम लोग को यहाँ पे कॉन्सेप्ट यूज करना पड़ेगा पड़ेगा superior BPDU and inferior BPDU. Superior BPDU और इंफीरियर बीपीडीयू से क्या मतलब है? एक्चुअली हमारे पास जो कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू होते हैं, कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। एक होता है सुपीरियर बीपीडीयू, एक होता है इंफीरियर बीपीडीयू। किसके अकॉर्डिंग कोई बीपीडीयू सुपीरियर होता है, किसके अकॉर्डिंग कोई बीपीडी बीपीडीयू इंफीरियर होता है, इस इसके बारे में पहले अपन बात कर लेते हैं। तो बीपीडीयू फॉर्मेट इन STP, अगर यहाँ पे अपन देखें तो STP में जब बीपीडीयू फॉरवर्ड करता है तो उसके अंदर ये सारे के सारे कंटेंट फॉरवर्ड करता है कि प्रोटोकॉल कौन, प्रोटोकॉल आईडी क्या है, मतलब पीवी, ये STP है, पीवीएसटीपी है, RSTP है, पीवीएसटी प्लस है, तो प्रोटोकॉल आईडी क्या है, प्रोटोकॉल का वर्जन क्या है, बीपीडीयू टाइप कौन सा है। बीपीडीयू टाइप मतलब हमारे पास दो टाइप के बीपीडीयू होते हैं। अभी हम लोगों ने कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू की बात की है, आगे चल के भी हम लोग टीसीएन बीपीडीयू के बारे में भी बात करेंगे। फ्लैग बिट के अकॉर्डिंग ये पता करता है कि ये हमारा टीसीएन बीपीडीयू है या कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू है। यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है वह रूट आईडी। अभी हम लोगों ने बात की ना Root Bridge आईडी, तो route ID is nothing, route ID is the root bridge ID. और हम लोगों ने बात की कि route ID is the combination of two byte priority and six byte MAC address. जितनी भी स्विचेज होंगी हर स्विच का अपना एक रूट आईडी कंफर्म है, होगा होगा। तो जब स्विच अपना ये STP में अपना ये क्या कहते हैं फॉर्मेट जनरेट करता है तो हर स्विच अपना एक Root Bridge आईडी जनरेट करता है। और दूसरा एक होता है रूट पाथ कॉस्ट। तो रूट पाथ कॉस्ट की बात करें तो एक्चुअली क्या है कि सिस्को ने फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, फ्लेक्सिबिलिटी इन द सेंस कि नेटवर्क में मैं अपने अकॉर्डिंग किसी भी चीज को मैनिपुलेट करना चाहता हूं तो उसके लिए मुझे कुछ कॉन्सेप्ट यूज करने पड़ेंगे। तो नेटवर्क में मैं किसी भी, सपोज that मेरे पास कोई दो स्विचेज आपस में कनेक्ट हैं, उसमें बाय डिफॉल्ट स्विच ने एक पोर्ट को रूट पोर्ट बना लिया और मैं चाहता हूं कि ये पोर्ट रूट पोर्ट ना बन के दूसरा पोर्ट रूट पोर्ट बने, तो उसके लिए मुझे एक फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए। उस फ्लेक्सिबिलिटी को प्रोवाइड करने के लिए सिस्को ने कॉन्सेप्ट यूज किया रूट पाथ कॉस्ट। और रूट पाथ कॉस्ट जो है उन्होंने प्री डिफाइंड किया हुआ है कि रूट पाथ कॉस्ट आपकी जो होगी अगर हमारा हंड्रेड एमबीपीएस का, अगर मेरा टेन एमबीपीएस का लिंक है तो एमबीपीएस का लिंक है तो उसकी कॉस्ट उन्होंने डिफाइन की है हंड्रेड।
Hundred
अगर मेरा हंड्रेड एमबीपीएस का लिंक है
nineteen
उसकी कॉस्ट नाइनटीन की है। अगर मेरा वन जीबीपीएस का लिंक है
four
एग्जैक्टली फोर, एंड अगर टू जीबीपीएस का लिंक है तो उसकी टू है एग्जैक्टली।
two.
तो उन्होंने ये लिंक के कॉस्ट को डिफाइन किया है, लेकिन एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपके लिंक के कॉस्ट को इंक्रीज या डिक्रीज करने से आपके लिंक की स्पीड पे कोई प्रभाव पड़ने वाला नहीं है। ऐसा नहीं है कि मेरा टेन एमबीपीएस का लिंक है, मैं उसकी कॉस्ट टू कर दूं तो उस लिंक की स्पीड टेन जीबीपीएस हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। लिंक की स्पीड आप कुछ भी कर, लिंक की कॉस्ट की वैल्यू आप कुछ भी कर दीजिए, लिंक की कॉस्ट की वैल्यू को चेंज करने से ऐसा नहीं होता कि हमारे लिंक की स्पीड बढ़ जाएगी। जैसा मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, अभी बाय डिफॉल्ट हमारे जो लिंक है वो हंड्रेड एमबीपीएस के लिंक है। ये लिंक हंड्रेड एमबीपीएस का है, ये लिंक हंड्रेड एमबीपीएस का है, ये लिंक हंड्रेड एमबीपीएस का है। अभी अगर मैं इस लिंक की बात करूं तो इसकी कॉस्ट कितनी होगी, नाइनटीन होगी। अगर मैं इस लिंक की बात, इस लिंक के कॉस्ट की बात करूं तो इसकी कॉस्ट कितनी होगी, नाइनटीन होगी। अगर मैं इस लिंक के कॉस्ट की बात करूं तो कॉस्ट कितनी होगी, नाइनटीन। अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे लिंक की कॉस्ट को चेंज कर सकता हूँ, देयर इज नो प्रॉब्लम। एक सेकंड के अंदर आप यहाँ पे चेंज कर दो। अगर मैंने यहाँ पे लिंक की कॉस्ट कर दी सपोज दैट फोर, या मैंने टू कर दी, अगर मैंने यहाँ पे लिंक की कॉस्ट टू कर दी तो टू के अकॉर्डिंग तो हमारा जो लिंक है वो कौन सा लिंक हो गया, वो तो हो गया टेन जीबीपीएस का। और क्या लिंक की इस कॉस्ट को चेंज करने से हमारी स्पीड में कोई प्रभाव पड़ेगा क्या? ऐसा तो है नहीं कि लिंक को मैंने यहाँ पे कम कर दिया तो हमारी स्पीड बढ़ जाएगी। लिंक की कॉस्ट को स्पेसिफिकली हम यूज करते हैं पोर्ट को मैनिपुलेट करने के लिए, पोर्ट को मैनिपुलेट करने। तो इन्होंने कॉस्ट को डिफाइन किया हुआ है कि अगर आप लिंक की कॉस्ट को मैनु <clears throat> अगर आप लिंक की रूट पोर्ट को मैनिपुलेट करना चाहते हो तो आप पोर्ट की पोर्ट का उसकी कॉस्ट को क्या कर दो, इंक्रीज कर दो या डिक्रीज कर दो। इसके अकॉर्डिंग आप क्या कर सकते हो, इसके अकॉर्डिंग आप पोर्ट के पोर्ट को मैनिपुलेट कर सकते हो, मतलब रूट पोर्ट को मैनिपुलेट कर सकते हो। इसके अलावा इसका कोई खास काम नहीं है। ओके, उसके बाद हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे देखेंगे, उसके अलावा हम लोग यहाँ पे देखेंगे ब्रिज आईडी। जैसा हम लोगों ने देखा कि बाय डिफॉल्ट नेटवर्क के अंदर, बाय डिफॉल्ट नेटवर्क के अंदर जितने भी रूट, जितने भी स्विचेस हैं, हर एक स्विच का अपना एक आईडी होता है जिसे हम कहते हैं रूट आईडी।
Sorry, bridge ID. Bridge ID is nothing, bridge ID is identification of that device in STP. तो ब्रिज आईडी तो हर एक स्विच का अपना होगा। एक होगा रूट आईडी, और रूट आईडी मींस what, इस नेटवर्क के अंदर, इस नेटवर्क के अंदर सपोज दैट इस नेटवर्क के अंदर ये स्विच क्या बना हुआ है, Root Bridge बना हुआ है, तो इस ब्रिज की जो ब्रिज आईडी होगी वही क्या बन जाएगी, इसकी रूट आईडी बन जाएगी। जब ये स्विच यहाँ से कोई कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू फॉरवर्ड करेगा तो वो उस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू में इस चीज की भी इंफॉर्मेशन भेजेगा कि भैया मैं ही Root Bridge हूँ और मेरी, मेरी रूट आईडी क्या है, मेरी रूट आईडी सपोज दैट इसका मैं प्रायोरिटी बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ है, प्लस इसका अपना एक मैक एड्रेस जीरो ए मैंने मान लिया, इसका प्रायोरिटी बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ है और इसका मैक एड्रेस मैंने जीरो बी मान लिया, इसका प्रायोरिटी बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ है और इसका मैक एड्रेस मैंने जीरो सी मान लिया। तो जब ये स्विच अपना कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू फॉरवर्ड करेगा तो कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू में इसको एक ब्रिज आईडी भी भेजनी पड़ेगी और रूट आईडी भी भेजनी पड़ेगी। तो ब्रिज आईडी तो इसने कहा भैया मेरी ब्रिज आईडी कितनी है, बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ, बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ प्लस जीरो ए, और मेरी जो रूट आईडी है, रूट आईडी मीन्स कि भैया जो स्विच Root Bridge बना हुआ है उसी की जो ब्रिज आईडी होती है उसको डिक्लेयर कर देता है रूट आईडी में। तो कहता है मेरी रूट आईडी भी कितनी होगी, बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ प्लस जीरो ए। तो यहाँ पे जब ये स्विच इसको कोई भी अपना कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू भेजेगा तो उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट मैटर होता है वो क्या होता है, इसकी ब्रिज आईडी क्या है, उसके बाद यहाँ पे लिंक की कॉस्ट क्या है, लिंक की कॉस्ट। और बाय डिफॉल्ट Root Bridge कभी भी कोई भी बीपीडीयू फॉरवर्ड करता है तो वहां पे लिंक की कॉस्ट को जीरो ऐड करके भेजता है। कभी भी Root Bridge लिंक की कॉस्ट को ऐड करके नहीं भेजता। लिंक की जो कॉस्ट होती है वो ऐड होती है non root bridge के रिसीविंग पोर्ट पे, तो यहाँ पे अपने लिंक की कॉस्ट जीरो ऐड करके भेजेगा। उसके बाद ये Root Bridge आईडी भेजेगा और Root Bridge आईडी इसकी क्या है, बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ प्लस जीरो ए। इसके बाद ये इस इंफॉर्मेशन में एक इंफॉर्मेशन भेजेगा, रूट पाथ कॉस्ट हो गया, रूट आईडी हो गई, ब्रिज आईडी हो गई, पोर्ट आईडी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है port ID. Port ID is the combination of two byte priority and port ID. देखिए होता क्या है कि पोर्ट आईडी जो होती है हमारी, पोर्ट आईडी दो चीजों से मिलकर बनी है। पोर्ट आईडी को कई बार हम लोग बोलेंगे सेंडर पोर्ट आईडी, और पोर्ट आईडी जो होती है वो दो चीजों से मिलकर बनती है। पहला होता है पोर्ट नंबर या पोर्ट प्रायोरिटी, एंड दूसरा जो होता है वो होता है port number. Port number by default जो भी इंटरफेस आपके स्विच के होते हैं उनकी पोर्ट प्रायोरिटी होती है 128 प्लस प्लस पोर्ट नंबर। कोई भी स्विच होगा कि कोई सी भी उस स्विच के जितने भी इंटरफेस होंगे सारे के सारे इंटरफेसेस का अपना एक नंबर होता है। जैसे सपोज that ये इंटरफेस है, अगर मैं इस इंटरफेस की बात करूं तो इस इंटरफेस का अपना एक नंबर होगा, port number F zero slash one या एफ जीरो स्लैश टू। अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर तो इसका नंबर है एफ जीरो स्लैश वन जो इंटरफेस मेरा कनेक्टेड है। तो ये यहाँ पे एक पोर्ट प्रायोरिटी और पोर्ट नंबर क्या लिखेगा, एफ जीरो स्लैश वन, और इसको ये एक डिफरेंट वे में लिख फॉरवर्ड करेगा one twenty eight dot जी डॉट वन। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये होता है कि आपका जो सेंडर पोर्ट आईडी होती है, sender port ID is the combination of port priority and port number. तो आपके पास जो कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू है, कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को टू पार्ट में डिवाइड किया गया है, सुपीरियर कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू और inferior configuration BPDU. Superior configuration BPDU और इंफीरियर कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू में आ, कौन सा बीपीडीयू सुपीरियर कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू है, कौन सा बीपीडीयू इंफीरियर कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू है, इसके लिए हम लोग के पास जो कॉन्सेप्ट है वो कौन कौन सा है, वो है कि हमारे जो स्विच है इसमें हम लोग चार कॉन्सेप्ट यूज करेंगे। सेंडर ब्रिज, सेंडर ब्रिज आईडी, या फिर सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ब्रिज आईडी, ब्रिज आईडी या root bridge ID, root bridge ID. दूसरा link cost, link cost, sender bridge ID, and जो चौथा यूज करेंगे हम लोग यूज करेंगे sender port ID, sender port ID. ये चार कॉन्सेप्ट का यूज हमारे पास जो भी ये फॉर्मेट है, इस फॉर्मेट के अंदर हम लोग चार कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे। Root bridge आईडी क्या है, रूट पाथ कॉस्ट क्या है, सेंडर ब्रिज आईडी क्या है और सेंडर पोर्ट आईडी क्या है। इन चारों कॉन्सेप्ट्स का यूज करके हम लोग इस चीज को डिक्लेयर करते हैं कि कौन सा Configuration BPDU superior configuration BPDU है, कौन सा configuration BPDU inferior configuration BPDU है। एक्चुअली जो हमारे ये रूट पोर्ट और डेजिग्नेटेड पोर्ट या ब्लॉकिंग पोर्ट इलेक्ट होते हैं, इसको इलेक्ट करने के लिए हम लोगों के पास Spanning ट्री या RSTP मतलब Rapid Spanning Tree Protocol में दोनों में जो कॉन्सेप्ट यूज किया जाता है वो यूज किया जाता है इन्हीं चारों का, कि भैया Root Bridge आईडी जिसकी लोअर होगी, सपोज that हमारा ये स्विच है, हमारा ये स्विच है, इस स्विच को <clears throat> ये हमारा Root Bridge बना है। Root Bridge क्या करेगा, एक कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू जनरेट करेगा। अब ये इस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को अपने दोनों इंटरफेसेस से फॉरवर्ड करेगा, इससे भी फॉरवर्ड करेगा और इससे भी फॉरवर्ड करेगा। इस इंटरफेस पे कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू रिसीव होगा। यहाँ से ये स्विच जब अपना कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू इसको फॉरवर्ड करेगा तो ये इस स्विच के इस इंटरफेस पे रिसीव होगा। ये स्विच क्या करेगा, यहाँ से जो कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू रिसीव करेगा वो अपने इस इंटरफेस से फॉरवर्ड करेगा तो यहाँ पर रिसीव होगा। अब इस स्विच के दो इंटरफेस पे कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू रिसीव हो रहे हैं और यहाँ पे इस स्विच का कौन सा पोर्ट रूट पोर्ट बनेगा, इस चीज को डिसाइड करने के लिए हम लोग क्या कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, जिस इंटरफेस पर सुपीरियर बीपीडीयू रिसीव हो रहा है, जिस इंटरफेस पर सुपीरियर बीपीडीयू रिसीव हो रहा है वो इंटरफेस रूट पोर्ट बन जाएगा। और किसी भी नॉन Root Bridge स्विच पर, किसी भी नॉन Root Bridge स्विच पर कभी भी एक ही पोर्ट रूट पोर्ट इलेक्ट हो सकता है। आपके पास यहाँ पे दो लिंक हो चाहे 2000 लिंक हो, आपके root non root bridge switch पर एक ही पोर्ट रूट पोर्ट इलेक्ट होगा। अगर किसी भी स्विच पर दो रूट पोर्ट इलेक्ट हो जाएंगे तो वहां पे क्या बनने लगेगा, लूप बनने लगेगा। इसलिए आपके स्विच पर जितने भी इंटरफेस हो होने दीजिए, कभी भी किसी भी नॉन Root Bridge स्विच पर एक ही पोर्ट रूट पोर्ट इलेक्ट होता है। दूसरी बात, कभी भी Root Bridge पर जितने भी पोर्ट होते हैं वो सारे के सारे पोर्ट डेजिग्नेटेड पोर्ट होते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा जो स्विच है, ये हमारा Root Bridge है। इस स्विच ने यहाँ से एक कॉन्फ़िगर, इस स्विच ने कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू रिसीव फॉरवर्ड किया और वो जो कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू ये फॉरवर्ड करेगा कौन सी VLAN के लिए करेगा, बाय डिफॉल्ट हमारा कौन सा VLAN होता है, VLAN 1 होता है। जितने भी आपके VLAN होंगे हर एक VLAN के लिए सेपरेट इंस्टेंस रन करेगा आपका स्विच, या उतने ही VLAN, जितने भी आपके VLAN होंगे उतने VLAN के लिए सेपरेट STP के इंस्टेंस रन करेगा और हर एक STP, हर एक VLAN के लिए सेपरेट ब्रिज आईडी जनरेट करेगा। अभी मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा भी दूंगा।
तो ये स्विच ने क्या किया, एक कॉन्फ़िगरेशन बाय डिफॉल्ट हमारे पास कौन सा VLAN है, VLAN 1 है। तो ये स्विच क्या करेगा, VLAN 1 के लिए एक ब्रिज आईडी जनरेट करेगा, और जब ये तीनों स्विच आपस में कंपेयर करेंगे तो ये स्विच क्या बन जाएगा, Root Bridge बन जाएगा। क्यों बन जाएगा, क्योंकि इसकी ब्रिज आईडी लोअर है। और जैसे ही ये Root Bridge, Root Bridge बन जाएगा तुरंत ये बताएगा कि भैया मेरी ब्रिज आईडी क्या है, बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ प्लस जीरो ए, और मेरी रूट आईडी क्या है, और मेरी रूट आईडी भी क्या है, बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ प्लस जीरो ए। जैसे ही ये स्विच Root Bridge बनेगा, ये स्विच क्या करेगा, कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू फॉरवर्ड करेगा। ये कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू इस स्विच के पास भी रिसीव होगा, ये इस स्विच को फॉरवर्ड करेगा, यहाँ से ये इसको फॉरवर्ड करेगा। इस स्विच के दोनों इंटरफेस पे कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू रिसीव होंगे। तो अब ये स्विच कैसे डिसाइड करे कि कौन सा पोर्ट मेरा रूट पोर्ट बनेगा, इसके लिए यहाँ पे हमारे पास कॉन्सेप्ट क्या है, सुपीरियर बीपीडीयू। जिस इंटरफेस पर सुपीरियर बीपीडीयू रिसीव होगा वो इंटरफेस रूट पोर्ट बन जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो सपोज that, suppose that इस स्विच ने कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू जनरेट किया और उस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू ने में इसने बताया मेरी Root Bridge आईडी, मेरी Root Bridge आईडी कितनी है, बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ प्लस जीरो ए। लिंक की कॉस्ट मैंने बताया आपको, लिंक की कॉस्ट बाय डिफॉल्ट कभी भी आपका Root Bridge ऐड करके नहीं भेजता, तो आप इसके लिंक की कॉस्ट कितनी होगी, लिंक कॉस्ट जीरो। फिर ये क्या भेजेगा यहाँ से, फिर ये भेजेगा sender bridge ID, sender bridge ID. अब सेंडर ब्रिज आईडी ये कितनी भेजेगा यहाँ से, सेंडर ब्रिज आईडी बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ प्लस जीरो ए। ये मैंने सेंडर ब्रिज आईडी बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ प्लस जीरो ए क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पे इस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को फॉरवर्ड कौन कर रहा है, यही स्विच कर रहा है, तो ये स्विच अपनी ब्रिज आईडी लगा के भेजेगा सेंडर ब्रिज आईडी में। Then after ये भेजेगा sender port ID, sender port ID. और सेंडर पोर्ट आईडी की मैं बात करूं तो मैंने क्या बताया, sender port ID is the combination of port priority and port number, and by default port priority is 128 plus port number. Port number यहाँ पे क्या है, एफ जीरो स्लैश वन, तो क्या लगा के भेजेगा, डॉट वन।
Dot one.
इसी तरह से ये एक कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू और जनरेट कर, मीन्स एक कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू जनरेट करेगा और जिस जिस इंटरफेस से फॉरवर्ड करेगा उसके अकॉर्डिंग वहां पे वो इम्प्लीमेंट करेगा। तो यहाँ पे Root Bridge आईडी ठीक है, लिंक की कॉस्ट जीरो ही रहेगी, सेंडर ब्रिज आईडी भी यही रहेगी, लेकिन सेंडर पोर्ट आईडी क्या हो जाएगी, इसको कौन से इंटरफेस से भेज रहा है, एफ जीरो स्लैश टू से भेज रहा है।
तो ये कहाँ क्या भेजेगा, 128.2। इतनी बात सर समझ में आ गई आपको, इसमें कोई डाउट है?
हम्म।
ओके, तो ये यहाँ से क्या करेगा, इसको यहाँ पे भेजेगा।
नहीं नहीं, ठीक।
जैसे ही ये यहाँ पे रिसीव होगी तो ये लिंक की कॉस्ट क्या करेगा, ऐड करेगा। और लिंक की कॉस्ट हमारी कितनी होगी, फास्ट इथरनेट लिंक है हंड्रेड एमबीपीएस का, तो कॉस्ट कितनी ऐड कर देगा, ये 19 ऐड करेगा, तो ओवरऑल कॉस्ट कितनी हो जाएगी, 19 हो जाएगी। अब इस स्विच के इस इंटरफेस पे कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू रिसीव हुआ, ये स्विच एक यहाँ से अपना एक बीपीडीयू फॉरवर्ड करेगा, इस स्विच को मिलेगा। इस स्विच के जैसे ही इस इंटरफेस से मिलेगा, ये अपने लिंक की कॉस्ट को ऐड कर देगा। लिंक की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, 19 हो जाएगी। अब यहाँ से ये स्विच क्या करेगा, इस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को इसके पास फॉरवर्ड करेगा, लेकिन कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को फॉरवर्ड करने से पहले इसमें कुछ चेंज करेगा। जैसे Root bridge आईडी तो सेम इसी की रहेगी, लिंक की कॉस्ट यहाँ पे 19 है और ये यहाँ से भेजेगा तो लिंक की कॉस्ट को ऐड करेगा तो कितनी हो जाएगी, 19 प्लस 19 38 हो जाएगा। Sender bridge ID, sender bridge ID में जो स्विच इस, इस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को फॉरवर्ड कर रहा है वो स्विच अपने अपनी लगा के भेजेगा। तो यहाँ पे कौन फॉरवर्ड कर रहा है, ये स्विच कर रहा है। यहाँ पे ये स्विच अपनी, जब ये स्विच इस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को फॉरवर्ड करेगा तो यहाँ पे सेंडर ब्रिज आईडी अपनी लगा के भेजेगा, तो सेंडर ब्रिज आईडी कितना हो जाएगा, जीरो सी। और सेंडर पोर्ट आईडी में भी ये चेंज करेगा अगर चेंज होने का होगा, तो यहाँ पे एफ जीरो स्लैश वन है तो यहाँ पे क्या लगा देगा, डॉट वन। सर इतनी बात समझ में आई, इसमें कोई डाउट है क्या?
नहीं नहीं।
ओके, तो यहाँ से ये अपने कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को इस इंटरफेस पे फॉरवर्ड करेगा। अब स्विच के दो इंटरफेस पे कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू रिसीव हो रहे हैं, तो स्विच इस चीज को कैसे डिसाइड करेगा कि कौन सा पोर्ट हमारा रूट पोर्ट बनेगा, कौन सा पोर्ट हमारा डिफरेंट पोर्ट बनेगा। तो इसके लिए स्विच क्या करेगा, इन दोनों कॉन्फ़िगरेशन कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को कंपेयर करेगा और जिस इंटरफेस पे कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू लोअर मिलेगा उसको ये रूट पोर्ट इलेक्ट कर लेगा। तो लोअर इलेक्ट करने के लिए सबसे पहले क्या चेक करेगा, सबसे पहले ये कंपेयर करेगा Root bridge आईडी। तो इस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू में Root bridge आईडी बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ प्लस जीरो ए लग के आ रही है। इस रूट इस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू में जो यहाँ पर रिसीव हो रहा है उसमें भी Root bridge आईडी बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ प्लस जीरो ए लग के आ रही है। तो यहाँ पे ये पहला कॉन्सेप्ट तो क्या हो गया, टाई अप हो गया। उसके बाद ये दूसरा कॉन्सेप्ट चेक करेगा। दूसरे कॉन्सेप्ट में देखेगा कि हमारे पास जो इस इंटरफेस पे कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू रिसीव हो रहा हो, हो रहा है उसके लिंक की लिंक की कॉस्ट कितनी है, 19 है, और जो इस इंटरफेस पे रिसीव हो रहा है उसके लिंक की कॉस्ट कितनी है, 38 है। और यहाँ पे क्या होता है कि सुपीरियर कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू वो होते हैं जिनकी या तो Root Bridge आईडी लोअर हो, या तो लिंक की कॉस्ट लोअर हो, या सेंडर ब्रिज आईडी लोअर हो, या सेंडर पोर्ट आईडी लोअर हो। तो यहाँ पे हमारी लिंक की कॉस्ट क्या है, लोअर है, और यहाँ पे क्या है, हाइयर है। तो इस इंटरफेस पर जो बीपीडीयू मिल रहा है स्विच के अकॉर्डिंग वो वो जो कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू होगा वो कौन सा होगा, सुपीरियर होगा। और इस इंटरफेस पे जो कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू मिल रहा है वो कौन सा होगा, इंफीरियर होगा। और सुपीरियर और इंफीरियर कैसे होगा, जिस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू में ये चारों चीजों में से कोई भी चीज लोअर होगी, पहले कंपेयर करते रहेंगे, जहां पे कोई भी चीज लोअर मिल गई, जैसे हमारा Root Bridge आईडी लोअर मिल गया होता, या लिंक कॉस्ट जैसे हमको यहाँ लोअर मिल गई, तो हमारा ये क्या बन गया, सुपीरियर बन गया, और ये क्या बन गया, इंफीरियर बन गया। सर यहाँ तक की बात में कोई डाउट है?
नहीं नहीं, ठीक है।
ओके, सो ये पोर्ट हमारा जो है, ये पोर्ट हमारा कौन सा पोर्ट इलेक्ट हो गया, ये हमारा ये हमारा रूट पोर्ट इलेक्ट हो गया। अब इसी तरह से हमको इस स्विच पे भी क्या इलेक्ट करना है, सबसे पहले हम Root Bridge इलेक्ट करवाएंगे, उसके बाद रूट पोर्ट, दोनों जितने भी स्विच होंगे सारे के सारे स्विच पे रूट पोर्ट इलेक्ट करवाएंगे। तो इस स्विच पे रूट पोर्ट इलेक्ट करवाना है तो कैसे करवाएंगे, ये स्विच क्या करेगा, कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू जनरेट करेगा। इसके लिए यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू क्या लगा के भेजेगा, जीरो, और एक कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू इधर से भी जनरेट करेगा, यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू क्या लगा के भेजेगा, लिंक की कॉस्ट जीरो, और यहाँ पे जो इंटरफेस है वो एफ जीरो स्लैश टू है। तो यहाँ पे अब क्या होने वाला है, ये स्विच एक कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू जनरेट करेगा, इस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को जब ये फॉरवर्ड करेगा तो इस इस स्विच के इस इंटरफेस पे रिसीव होगा। ये स्विच इस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को फॉरवर्ड करेगा तो ये स्विच रिसीव करेगा, ये स्विच जैसे ही रिसीव करेगा तो यहाँ पे ये इसमें लिंक की कॉस्ट को ऐड कर देगा, और लिंक की कॉस्ट कितनी ऐड कर देगा, 19 ऐड कर देगा। उसके बाद जब ये स्विच इस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को फॉरवर्ड करेगा तो इस कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू में कुछ इंप्लीमेंटेशन करेगा, जैसे सबसे पहले यहाँ पे क्या करेगा, लिंक की कॉस्ट 19 ऐड कर देगा, तो लिंक की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, 38। सेंडर ब्रिज आईडी इसकी खुद की अपनी लगा के भेजेगा, तो सेंडर ब्रिज आईडी क्या लगा के, लगा के भेजेगा, जीरो बी। और यहाँ पे सेंडर पोर्ट आईडी में चेंज करेगा तो यहाँ पे सेंडर पोर्ट आईडी में बिल्कुल चेंज करेगा, ये कितना हो जाएगा, डॉट टू। और ये किसको फॉरवर्ड कर देगा, इस स्विच को फॉरवर्ड करेगा। इस स्विच के दो इंटरफेस पे कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू मिल रहे हैं, तो ये कंपेयर करेगा कि कौन से इंटरफेस पे सुपीरियर मिल रहा है, कौन से इंटरफेस पे इंफीरियर मिल रहा है। तो इस इंटरफेस पे हमको सुपीरियर मिल रहा है, अगर मैं कंपेयर करूंगा तो यहाँ पे लिंक की कॉस्ट यहाँ पे ऐड हो जाएगी 19। तो यहाँ पे ये दोनों कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू को जब कंपेयर करेगा तो ये देखेगा कि हाँ Root Bridge आईडी तो दोनों की सेम है, लेकिन लिंक की कॉस्ट क्या है, यहाँ पे 38 रिसीव हो रही है, यहाँ पे 19 है। इसका मतलब इस इंटरफेस पे जो जो कॉन्फ़िगरेशन बीपीडीयू मिल रहा है वो सुपीरियर है, और जो इस इंटरफेस पे मिल रहा है वो इंफीरियर है। तो ये इस इंटरफेस को क्या बना लेगा, रूट पोर्ट बना लेगा।
यहाँ तक कोई डाउट सर?
नहीं, ठीक।
क्लियर है? ओके। अब किसी भी, जैसा कि मैंने बताया कि किसी भी स्विच पर चाहे एक लिंक हो, चाहे दो लिंक हो, चाहे एक हजार लिंक हो, किसी भी नॉन रूट ब्रिज स्विच पर एक ही पोर्ट क्या बन सकता है, रूट पोर्ट बन सकता है। दो पोर्ट रूट पोर्ट बन जाएंगे तो क्या होगा, लूप बनने लगेगा, क्योंकि दो पोर्ट फॉरवर्डिंग में आ जाएंगे तो दोनों इंटरफेस से डाटा रिसीव होगा और सेंड होगा, तो जाहिर सी बात है लूप बन जाएगा वहां। अब इस लिंक पर हमारा काम हो गया, इस लिंक पर हमारा काम हो गया, और बाय डिफॉल्ट ये चीज आपको थोड़ा सा दिमाग में रख लेनी पड़ेगी, बाय डिफॉल्ट Root Bridge के सारे पोर्ट जो होते हैं वो डेजिग्नेटेड पोर्ट होते हैं, क्योंकि वो सबसे सुपीरियर बीपीडीयू फॉरवर्ड करेगा तो जाहिर सी बात है कि वो क्या बनेगा, डेजिग्नेटेड पोर्ट बनेगा ही बनेगा। अभी आपको तुरंत समझ में आ भी जाएगा कि इसके सारे पोर्ट डेजिग्नेटेड पोर्ट क्यों बनते हैं। अब यहाँ पे हमारा ये क्लियर हो गया, ये क्लियर हो गया, अब ये लिंक बचा है। अब इस लिंक में हमारा एक पोर्ट डेजिग्नेटेड पोर्ट बनेगा, दूसरा पोर्ट ब्लॉकिंग पोर्ट बनेगा।